नमस्कार, स्वागत है आप सभी दोस्तों का। मैं हूं Mukesh jani. तीन लौंग का अद्भुत प्रयोग। तीन लौंग एक अद्भुत प्रयोग। दोस्तों, ये है आज का विषय, ये है आज का सब्जेक्ट। हर दिन की तरह आज भी अपने जीवन से जुड़ी समस्या और समस्या का उपाय लेकर आपके सामने उपस्थित हो गया हूँ। पहले तो दोस्तों, आज जो भाई बहन का जन्मदिन है, सभी भाई बहनों को जन्मदिन की शुभकामना, शुभेच्छा। खुश रहे, प्रसन्न रहे, ईश्वर की कृपा दृष्टि आप सभी के ऊपर बनी रहे। दोस्तों, कभी-कभी हमारे जीवन में हम ऐसे मोड़ पे आके खड़े रह जाते हैं, ऐसा वक्त आ जाता है हमारे जीवन में, हमको कोई रास्ता नहीं दिखाई देता है, डिसीजन नहीं ले सकते हैं, ऐसा वक्त आ जाता है, इतना बुरा वक्त आ जाता है। समस्या, परिवार की समस्या, सोसाइटी की समस्या, समाज की, नौकरी में, व्यवसाय में परेशानी, समस्या, इतना बुरा वक्त आ जाता है, कोई डिसीजन नहीं ले सकते हम ठीक से। दोस्तों, अगर ऐसा वक्त आ जाए, घबराना नहीं है, मन में कोई गलत सोच लानी नहीं है। अपने इष्ट देव के ऊपर, आप कोई भी कौम से है, आपको जिसके ऊपर श्रद्धा है, आपके कोई गुरुदेव है, आपके इष्ट देव है, पितृदेव है, जिनके ऊपर श्रद्धा है उसके ऊपर श्रद्धा रख के आज जो प्रयोग बताने जा रहा हूँ, ये प्रयोग आप करते जाए। अगर ऐसा वक्त आपके जीवन में आ जाए तो ये प्रयोग आप अवश्य कर लीजिए। प्रयोग एकदम छोटा है, पूरे दिन में कोई भी समय पे आप कर सकते हैं।
कहीं भी कर सकते हैं, आपकी ऑफिस में कर सकते हैं, घर पे कर सकते हैं, घर पे ही करना पड़ेगा वैसे तो ये प्रयोग। अगर आपका व्यवसाय का स्थल है, आपके व्यवसाय के स्थल पे आप दिया जलाते हैं तो आपके व्यवसाय के स्थल पे करें, आपकी ऑफिस में ये प्रयोग करें, मगर लगातार तीन दिन ये प्रयोग करें, लगातार तीन दिन ये प्रयोग करें। प्रयोग एकदम छोटा है, सिर्फ प्रार्थना करनी है आपको। दोस्तों, उपाय बताने से पहले आप सभी दोस्तों से हर दिन की तरह एक मेरी छोटी रिक्वेस्ट है कि आप सभी वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहेंगे। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो के लिए एक लाइक अवश्य करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरी चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, मेरा ये पहला वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले, पास में लगी बेल अवश्य दबाए ताकि मेरा आने वाले सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहे। दोस्तों, हो सके तो ये वीडियो को आपके ग्रुप में शेयर अवश्य करें। हाँ, आपको कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है, क्या करें? दोस्तों, तीन लौंग लेने हैं आपको, तीन लौंग आपकी लेफ्ट हैंड की हथेली में बीच में तीनों लौंग रखने हैं। पहली वाली उंगली आपकी, तीनों लौंग के ऊपर पहली वाली उंगली आप रख दें। आपके गुरुदेव, आपके इष्ट देव, आप जिनको भी मानते हैं, जिनके ऊपर भी आपको श्रद्धा है, आपको भरोसा है, आपके इष्ट देव, आपके गुरुदेव, अगर कोई नहीं है, आपके पापा, आपकी मम्मी, आपकी माँ, आपके दादा, आपके दादी, आपके पितृदेव, प्रार्थना करें, रास्ता दिखाए मुझे, मुझे रास्ता नहीं दिखाई देता है, आप ही मुझे रास्ता दिखाए। तीन बार प्रार्थना करें। सरसों के तेल का एक दिया जलाए, ये प्रार्थना करने के बाद तुरंत एक के बाद एक तीनों लौंग दिए में जला दे। लगातार तीन दिन तक आप ये उपाय करें, ये प्रयोग आप तीन दिन तक करें। दोस्तों, जो भी समस्या है तीन दिन में ही हल हो जाएगी, आपको रास्ता दिखाई देगा। आपकी जो भी समस्या है तीन ही दिन में हल हो जाएगी, आपको रास्ता दिखाई देगा। मगर हाँ, ये प्रयोग करते हैं तब पूरी श्रद्धा, विश्वास और आस्था के साथ आप ये प्रयोग करें। बस दोस्तों, आज के वीडियो को यहाँ विराम देता हूँ। वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहे। आप सभी दोस्तों का शुक्रिया, धन्यवाद। वंदे मातरम।